जय हिंद साथियों, तो cisf Constable fire के Physical का Admit Card Download होने लगा है। जो Admit Card आपको पीईटी एंड पीएसटी सेंटर में लेके जाने होंगे तो वो फाइनल डाउनलोड होने लगा है। दोस्तों लिंक इसका नाइट से ही एक्टिव हो गया था, अर्थात जैसे 16 अगस्त स्टार्ट हुआ तो नाइट से ही इसका लिंक एक्टिव हो गया था। और दोस्तों किस तरीके से डाउनलोड करना है हम इसका वीडियो बना चुके हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। किंतु यहाँ पर अभी ये प्रॉब्लम आ रही है, सर्वर का प्रॉब्लम यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, this is a server error, we will be back in few minutes, तो ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों इसका solution क्या है, आप किस तरीके से Admit Card Download कर पाएंगे, तो इसका solution इस वीडियो में बताने वाले हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आने वाली सभी अपडेट्स आपको मिल सके। तो यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, जैसे आप इसके ऑफिशियल Website पर आते हैं तो यहाँ पर आपको ऐसा एरर देखने को मिलता है। अब यहाँ पर चलिए हम जैसे इसके ऑफिशियल Website पर जाते हैं, यहाँ से हमने cisf search किया और ये इसकी ऑफिशियल Website है, रिक्रूटमेंट की Website है। तो इस पर जैसे हम जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा प्रॉब्लम आएगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसके बाद आपको बार-बार पेज को रिफ्रेश करना है, अर्थात हर एक पेज को आपको रिफ्रेश करना पड़ेगा। जैसे हम इस पेज को रिफ्रेश करेंगे तो अगला पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसे हमने रिफ्रेश किया तो इसका एक पेज ओपन होके आ गया। अब यहाँ से देखिए हम इसे थोड़ा सा डेस्कटॉप साइड कर लेते हैं, आप भी इसे डेस्कटॉप साइड कर लीजिएगा, आपके लिए बेहतर रहेगा। यहाँ पर देखिए डेस्कटॉप साइट करने के बाद आपको बार-बार रिफ्रेश करना है, रिफ्रेश करने पर ही ये पेज ओपन होंगे। अब यहाँ पर देखिए हम लॉगिन वाले ऑप्शन पर जाते हैं तो फिर से यही एरर आता है, अर्थात हर एक पेज पर यही एरर देखने को आपको मिलेगा। तो दोस्तों आपको हर एक पेज को रिफ्रेश करना है। यहाँ पर देखिए इस पेज को भी हमने रिफ्रेश किया तो ये भी ओपन होके आ गया। अब यहाँ पर देखिए जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर जाते हैं, लॉगिन करते हैं, तो आपको भी इसी वाले ऑप्शन पर जाना होगा। यहाँ पर देखिए जैसे इस पर जाते हैं तो फिर से यही एरर आया। अब आपको फिर से रिफ्रेश करना है। यहाँ से देखिए हमने फिर से रिफ्रेश किया तो यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना registration number and password and या कैप्चा फिल करके लॉगिन करना होगा। और दोस्तों अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी एंड पासवर्ड नहीं है तो किस तरीके से फॉरवर्ड करना है उसका वीडियो मैं बना चुका हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड फिल करके लॉगिन करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड फिल कर लिया है। उसके बाद जैसे इसे सबमिट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से यही एरर आ गया। अब आपको फिर से इस पेज को रिफ्रेश करना है। जैसे इस पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपका डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा। अब आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फाइनल आपका Admit Card Download करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आप इसे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में डाउनलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। हर एक पेज को रिफ्रेश करेंगे तो आपका Admit Card Download हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी न्यू अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद।